हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Studycoach91 YouTube channel में। दोस्तों, आप लोग के scrutiny और रीवैल्यूएशन को लेकर के आज की डेट में बहुत बड़ी अपडेट आ रही है आज के न्यूज़पेपर में। इस वीडियो में आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी कि क्या जो है आज के न्यूज़पेपर में अपडेट आ रही है। तो वीडियो के साथ आप सभी लोग पूरा अंत तक बने रहिएगा। आपको बता दें कि इस वीडियो में आप लोगों को डेट के बारे में भी पता चल जाएगा कि आप लोगों की रिजल्ट कब तक आएगी। बने रहिए इस वीडियो के साथ में पूरा अंत तक। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जो आज की न्यूज़पेपर आ रही है वो आप सभी के सामने ओपन है। पॉलिटेक्निक पुनर्मूल्यांकन व scrutiny के रिकॉर्ड आवेदन, ठीक है। आप लोग की जो इस बार आवेदन की गई है scrutiny और रीवैल्यूएशन को लेकर के, वो रिकॉर्ड तोड़ है भाई। क्या है, कितनी जो है आवेदन आई हुई है, कितनी scrutiny या पुनर्मूल्यांकन के लिए आवेदन किया गया है चेक करने के लिए, ठीक है, ये सभी चीज़ें इसमें दी गई हैं। तो चलिए देखते हैं, आप लोग बने रहिए इस वीडियो के साथ में और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो कार्यालय संवाददाता, पॉलिटेक्निक वार्षिक परीक्षा परिणाम के बाद पहली बार एक लाख छिहत्तर हज़ार आवेदन पुनर्मूल्यांकन और scrutiny के लिए आए हैं। भाई टोटल scrutiny और रीचेक के लिए कितने, एक लाख छिहत्तर हज़ार आवेदन, ठीक है भाई, इतने स्टूडेंट्स ने आवेदन किया है आप लोग के scrutiny और रीवैल्यूएशन को लेकर के, ठीक है। अब आप सभी लोग सोच सकते हो कि इतना ज़्यादा कॉपी को चेक वगैरह करने में कितना टाइम लगेगा, रिजल्ट आप लोगों का कितना डिले होगा, ठीक है। उसके बाद में इतनी बड़ी संख्या में आवेदन से प्राविधिक शिक्षा परिषद की मूल्यांकन प्रक्रिया पर सवाल उठे हैं। अट्ठारह जुलाई को खत्म हुई वार्षिक परीक्षा के परिणाम जो है वो बीस सितंबर को जारी किए गए थे, जिसके बाद छात्र लगातार मूल्यांकन पर सवाल उठा रहे हैं, ठीक है। इतनी ज़्यादा भाई आवेदन हुए हैं आप लोग के scrutiny और पुनर्मूल्यांकन के लिए एक लाख छिहत्तर हज़ार कापियाँ। अब आप सभी लोग खुद ही सोच सकते हो इतनी ज़्यादा मात्रा में, ठीक है। प्रदेश भर में अगर बात करें तो चौदह सौ चालीस अनुदानित और निजी पॉलिटेक्निक का संचालन होता है। वार्षिक परीक्षा के मूल्यांकन के बाद ऐसा कोई संस्थान नहीं बचा है जहां के छात्रों ने पुनर्मूल्यांकन या scrutiny का आवेदन ना किया हो, ठीक है। ऐसा कोई कॉलेज नहीं <laughs> बचा है जहां का जो है कोई आवेदन ना किया हो, ठीक है। पुनर्मूल्यांकन में प्रत्येक विषय के पाँच सौ एवं scrutiny में जो है साठ रुपये शुल्क है। फीस कितना लग रहा है आप लोगों को पता है। अब आप सभी लोग खुद ही जोड़ लो कितना पेमेंट हुआ है, कितना पेमेंट बोर्ड तक पहुंचा है, ठीक है। टोटल एक लाख छिहत्तर हज़ार स्टूडेंट्स ने आवेदन किए हैं, ठीक है। उसके बाद में परिषद सचिव एफ आर खान ने कहा कि एक लाख छिहत्तर हज़ार कापियों को जांचना है, परिणाम में डेढ़ से दो महीने लगेंगे। आप लोग के सचिव मिस्टर एफ आर खान, उन्होंने कहा है कि लगभग डेढ़ से दो महीने लगेंगे आप लोग की कापियां वगैरह जांचनी है। वैसे देखिए इतनी ज़्यादा कापियां जांचने में टाइम तो लगेगा ही, ठीक है। अगर वैसे मान लिया जाए तो कम से कम भाई दो महीने लगेंगे, दो महीने से कम नहीं लगेगा, ठीक है। तो आप लोग की जो लास्ट डेट थी ऑनलाइन आवेदन करने की वो चार अक्टूबर को जो है ऑनलाइन फीस पेमेंट करने की और रिसिप्ट को जो है प्रिंट करने की डेट थी, ठीक है।
तो 4 अक्टूबर के बाद आप 2 महीने कम से कम और जोड़ लीजिए, ठीक है। तो यानी कि 4 दिसंबर तक सीधी बात, ठीक है, 4 दिसंबर यानी 10 दिसंबर के करीब में आप सभी लोग मान सकते हो कि रिजल्ट आ सकता है, ठीक है। वो भी देखिए क्या होता है, कोई अपडेट आप लोगों को मिलता है तो मैं ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग रिजल्ट की डेट के बारे में अब आप सभी लोग सुन ही चुके हैं कि कब तक आप लोग का रिजल्ट आ सकता है, 10 दिसंबर के करीब में। क्यों? क्योंकि भाई आप सभी लोग देख चुके हो कि कितने कापियों के लिए आवेदन आए हैं, 1,76,000, ठीक है भाई, बहुत बड़ा अमाउंट हो गया है। देखिए क्या होता है। अब आप सभी लोग अपनी राय यार हमें बताइए क्या हो रहा है बोर्ड पर, ठीक है। इतनी ज़्यादा आवेदन आ रहे हैं scrutiny और पुनर्मूल्यांकन के लिए, ठीक है। आप लोग अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और मेरा आशा है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आवेदन होंगे वो पुनर्मूल्यांकन यानी कि रीचेक के होंगे, ठीक है। अब जैसा भी होगा भाई, इसमें एग्जैक्ट नहीं बताया गया है कि कितनी जो है रीचेक की कापियाँ हैं या कितनी जो है scrutiny की कापियाँ हैं, ठीक है। लेकिन टोटल कापियाँ कितनी दी गई हैं पूरी आप लोगों ने देख लिया। डेट के बारे में आप सभी लोग देख ही लिए। अब आप लोग अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में बताइए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि वहां पर आप लोग को अपडेट जो है सबसे पहले हमेशा मिलता रहेगा। बाकी दोस्तों मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।